क्यातर मोंटर के अं Earcularvest के फ्रीड टेज मोंटर आती है जो की फंगा क्यों फ्राट्र है रिपल्सर मोटर होती है सिंगल फेज की मोटर सिंगल फेज की मोटर स्वयम स्टाट महीं होती है स्वयम या अपने आप स्टाट नहीं होती है क्योंकि सिंगल फेज की सप्पाई क्योंकि सिंगल फेज की सप्पाई अटर्णेटिंग फेज पाईदा करती है अटर्णेटिंग फेज पाईदा करती है अटर्णेटिंग फेज पाईदा करती है जो की मोटर को स्टाट करने के लिए जो की मोटर को स्टाट करने के लिए पाईदा करती है रोटेटिंग मैगनेट्स फेल रोटेटिंग मैगनेटिक फेल मैगनेटिक फेल मैखनेटिक फेल यह आपज़सक्ता मोटी है क्या होता है जो एसे सिंगल फेट की जो मोट्डर है उसमें हम जब सिंगल फेट सप्लाई करके हैं जो हमें आप इसका टीन होती है क्योंकि सिंगंपेस की सपाई जो होती है वो आपक क्याश्केक कर ने के लिए लेकिन हम मोटर करें थो तो रोटेटिंग मेगनेटिक फिल्च चाहिए, तभी न भगो हाएगा, तभी न टॉर्क बनेगा, तभी पित मॉर्डर दोलेगी, ठैकर मोल्डर भी स्टार्ट करें से बाले स्टर्टिग करकी जोरब होती है और एक दूसरा और एक दूसरा वाइंडिंग की जाती है तुर्फ एक बनाते हैं और दूसरा पर बनाने के लिए अपिया करते हैं स्टेकर के निदर और एक दूसां कर देए है इसे स्प्लिट्ट बेज बंडिग या इसे स्प्लिट बेज बंडिग या इस्टर्टि बंडिग भी बंडिग करते है Vernding एस स्प्लिटिग में सेंटरिफ्यूगर स्वीच लगी भी होती है जब मोंटर स्टार्ट होती है जब मोंटर वो स्टार्ट करते है तो जब मोंटर करते है तो सेंट्रीक फीदर वीच के कारण सेंट्रीक फीदर वीच के कारण जब मोंटर करते है को सच्ट बूल शूच के कारन यह प्रे स्ट्छ यह प्रे स्ट्ट अट्रिं विडिग व सकता ध्या को विलिग को मिलिग को शिलिग विलिग को सर्किट से अलगता देता है अलगता देता है तकार्च वोटर रणिंग वैंडिंग में चलने लगती है वोटर की सेट पर एक स्पीश लगा होता है यानि वोटर का जो सेट होता है उसमें एक स्पीश लगा होता है किसे सेंट्रिफ्यूगल स्पीश करते है सेंट्रिफ्यूगल स्पीश क्या करता है स्टार्टिंग वैंडिंग के स्रीज में सेंट्रिफ्यूगल स्पीश लगी भी होती है और सेंट्रिफ्यूगल स्पीश जो होती है रॉनिंग वाटिंग में चले लोगे, यहीं मोंदर का में पंसर.